Guys welcome back. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 18 April से 25 April तक के agriculture current affairs. ये current affairs से मेनली हम फोकस में लेकर चलेंगे NABARD, IBPS AFO व आईसीआर एग्जाम के लिए। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, which country first ever launch its mega food park project in India. आपको सबको पता है इंडिया में mega food park scheme launch हुई थी। कब हुई थी लॉन्च? 2008 में। ओके, ध्यान रखना 2008 में मेगा फूड पार्क स्कीम भारत में लॉन्च हुई थी, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि which country first ever launch its mega food park project in India, यानी कौन सी फॉरेन कंट्री जिसने इंडिया में फर्स्ट टाइम अपना mega food park project start किया। ये फर्स्ट कंट्री होगी इंडिया में जो उसका mega food park project start करेगी, तो है इटली। इटली ने फर्स्ट टाइम अपना mega food park project India में स्टार्ट किया है। This project has been started at Phanidhar mega food park of Gujarat, यानी फनीधर में गुजरात में एक मेगा फूड पार्क है, वहाँ पर ये प्रोजेक्ट इटली ने स्टार्ट किया है विथ इंडिया के जॉइंट वेंचर, इंडिया और इटली का जॉइंट वेंचर ये। ओके, ठीक है ना। ट्वेल्थ क्वेश्चन आपको क्लियर करना है, किस कंट्री ने first time mega food project start किया इंडिया में? इटली ने। और कहाँ पर किया है? Phanidhar mega food park Gujarat में। ओके, सेकंड वीडियो हमारा, under which government scheme e property cards distributed to land owner farmers, यानी वहाँ कौन सी गवर्नमेंट स्कीम है जिसके अंतर्गत ई प्रॉपर्टी कार्ड यानी कि जो डिजिटल प्रॉपर्टी कार्ड डिस्ट्रीब्यूट कर, करे जाते हैं फार्मर्स को रूरल एरिया में। ओके, तो इसका आंसर है स्वामित्व स्कीम। स्वामित्व स्वामित्व स्कीम के अंतर्गत जो लैंड ओनर फार्म से फार्मर से यानी कि जो किसान होते हैं उनको उनके ई प्रॉपर्टी कार्ड से दिए जाते हैं। आपको पता है स्वामित्व स्कीम कब स्टार्ट हुई थी? ये टू ट्वेंटी April 2020 में स्टार्ट हुई थी स्वामित्व स्कीम। इसका फुल फॉर्म क्या है? Survey of village mapping with improved technology in village areas. Okay, इसका ही फुल फॉर्म है, ठीक है ना। अब देखिए अभी क्या हुआ है कि हाल ही में जो नेशनल पंचायती राज डे था उस दिन स्वामित्व स्कीम के अंतर्गत जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे उन्होंने ई प्रॉपर्टी कार्ड्स किसानों को डिस्ट्रीब्यूट किए। तो ये current affairs से मेनली बनता है कि प्रॉपर्टी कार्ड्स किस योजना के अंतर्गत दिए जाते हैं, स्वामित्व स्कीम के अंतर्गत। और कब स्टार्ट हुई थी स्वामित्व स्कीम? 24 April 2020 को। ओके, आपको ध्यान रखना है, इसका फुल फॉर्म भी ध्यान रखना है। फोर्टीन थर्ड क्वेश्चन हमारा, तो ये चौदह क्वेश्चन इसीलिए लिखा मैंने यहाँ पर क्योंकि देखिए जो अपना पहला का वीडियो था उसमें हमने फर्स्ट से इलेवन तक क्वेश्चन से डिस्कस किए थे। ओके, ऐसे ही सीरीज चलने वाली है ताकि हम 2021 के पूरे current affairs की एक हमारी लिस्ट बन जाए। ओके, ठीक है ना। तो हमारा चौदह क्वेश्चन है, इसमें है हमारा which of the following became the first union territory in India to get traditional organic area certification under large area certification of Paramparagat Krishi Vikas Yojana. देखिए आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, मैं शॉर्ट में इसको समझा देता हूँ क्वेश्चन क्या है। देखिए क्वेश्चन ये है कि अभी हाल ही में जो आ, आ, कोई एक यूनियन टेरिटरी हमारे इंडिया में उसको लार्ज एरिया सर्टिफिकेशन प्रदान किया गया परंपरागत कृषि योजना के अंतर्गत। तो कौन सा यूनियन टेरिटरी जिसे प्रदान किया गया लार्ज एरिया सर्टिफिकेशन? तो ये दिया गया है अंडमान एंड निकोबार को। देखिए लार्ज एरिया सर्टिफिकेशन क्या है कि परंपरागत कृषि कृषि विकास योजना तो आपको याद ही होगी, परंपरागत कृषि विकास योजना जो स्टार्ट की थी भारत सरकार ने खेती को, ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा देने के लिए। तो इस योजना के अंतर्गत एक सब स्कीम है जिसका नाम है लार्ज एरिया सर्टिफिकेशन। क्या है उसका नाम? Large area certification. Large area certification में क्या होता है कि लार्ज सर्टिफिकेशन के अंतर्गत कोई क्लस्टर ग्रुप या विलेज हो या कोई ग्रुप ऑफ पीपल्स का जहाँ पर कोई ऑर्गेनिक खेती की जाती है ज़्यादा एरिया में, तो वहाँ पर उस एरिया को लार्ज एरिया सर्टिफिकेशन दिया जाता है। तो भारत में कौन सी यूनियन टेरिटरी है जिसको फर्स्ट टाइम ये सर्टिफिकेशन मिला है? तो है अंडमान निकोबार। अंडमान निकोबार को पहली बार सर्टिफिकेशन मिला है, ठीक है ना। आपको ध्यान रखना, large certification area scheme is part of Paramparagat Krishi Vikas Yojana and Andaman Nicobar has get the first, Andaman Nicobar is the first union territory which gets large, which got large area certification, certification, okay, ठीक है ना, लार्ज एरिया सर्टिफिकेशन। अब आपको ध्यान रखना large area certification cluster group और विलेज को दिया जाता है, ओके। ये बात आपको क्लियर हो गई। फिफ्टीन, पंद्रह क्वेश्चन हमारा। अब परंपरागत कृषि विकास योजना के बारे, बारे में जान लेते हैं, पंद्रह क्वेश्चन डिस्कस नहीं करते। परंपरागत कृषि विकास योजना, the scheme was launch in 2014। कब स्टार्ट की गई थी परंपरागत कृषि कृषि विकास योजना? सॉरी, ये की गई थी 2014 में, ओके। करंटली कितने एरिया नेचुरल फार्मिंग में ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन के अंतर्गत भारत में currently more than 30 lakh hectares of registered area holding organic certification in India, okay. और इंडिया की रैंक क्या है नेचुरल फार्मिंग में? India today ranks fifth in terms of area under natural farming and first in terms of total number of producers, okay. ये देखिए, ये जो कंटेंट उठाया मैंने ये वाला इस स्लाइड का, वो जीके टुडे से उठाया, ओके, ठीक है ना। नेक्स्ट स्लाइड हमारी, ये फोर्टीनवा क्वेश्चन नहीं है यहाँ पर, चौदह मतलब सोलह क्वेश्चन नहीं, क्योंकि यहाँ पर आ, मैंने वो डाल डाली नहीं थी वो स्लाइड्स, ठीक है ना, तो मतलब नंबर नहीं डाला, तो डिस्कस कर लेते question. On which day national Panchayati Raj day observed in India? तो देखिए पंचायती राज डे मनाया जाता है ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को भारत में, ओके, ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को, ठीक है ना। और फिफ्थ दिसंबर को क्या मनाया जाता है? फिफ्थ दिसंबर को मनाया जाता है soil day, okay, soil day. Fifth दिसंबर को क्या मनाया जाता है? Soil day. तेईस दिसंबर को क्या मनाया जाता है? फार्मर्स डे, ओके, तेईस दिसंबर को मनाया जाता है फार्मर्स डे, ध्यान रखना, तेईस दिसंबर फार्मर्स डे, फिफ्थ दिसंबर सोइल डे और चौबीस अप्रैल नेशनल पंचायती राज डे। अब नेशनल पंचायती राज डे मनाया क्यों जाता है? देखिए सेवेंटी थर्ड जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था 1922 में, उसी की याद में नेशनल पंचायती राज डे मनाया जाता है। इस कॉन्स्टिट्यूशनल जो अमेंडमेंट हुआ था इसमें पंचायत पंचायतों को मतलब एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट मिल गया था स्टार्ट होने का, ठीक है ना। द एक्ट कब हुआ था, इफेक्ट में कब आया था? ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल 1993 को, ठीक है ना। ये आपको सेवेंटी जो थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है नाइनटीन ट्वेंटी नाइनटीन नाइन्टी टू में ये ध्यान रखना है। और कब मनाया था पंचायती राज डे? ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को, ठीक है ना। अब देखिए जो नेशनल पंचायती राज डे वो सबसे पहले कब मनाया गया था? वो मनाया गया था 2010 में। कब मनाया गया था? 2010 में, ठीक है ना। पंचायती राज इंस्टीट्यूशन कब फॉर्म्ड हुआ था इंडिया में? हुआ था 2004 में। ये पंचायत पुरस्कार किसको दिया जाता है? अब देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन बनता है, देखिए जो आपको पता होगा कि पंचायतों को अवार्ड दिए जाते हैं, नेशनल पंचायती राज देखो अभी हमारे नरेंद्र मोदी जी ने दिए थे बहुत सारे अवार्ड, जैसे कि दीनदयाल उपाध्याय, दीनदयाल अवार्ड, ग्राम सभा अवार्ड है, बहुत सारे अवार्ड दिए थे अभी हाल ही में। तो यहाँ पर हम उन बाकी अवार्ड्स के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे, क्योंकि अगर उसके बारे में डिस्कस नहीं लगा तो वीडियो बहुत लंबा जाएगा, उसके बारे में और कभी डिस्कस करेंगे। अभी यहाँ पर ई पंचायत पुरस्कार के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि ई पंचायत पुरस्कार नया पुरस्कार स्टार्ट हुआ है, नया अवार्ड स्टार्ट हुआ है। अब देखिए जो ई पंचायत पुरस्कार है, क्वेश्चन कैसा पूछा जाता है, क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है ई पंचायत पुरस्कार किसको दिया जाता है। तो देखिए बहुत सारे पुरस्कार दिए जाते हैं पंचायतों को, चार पांच पुरस्कार है, चाइल्ड फ्रेंडली पुरस्कार नाम है एक, तो ऐसे पुरस्कार दिए जाते हैं। लेकिन ऐसा है कि कुछ पुरस्कार किसी, किसी राज्य में एक ही, एक ही ग्राम पंचायत को दिया जाता है, किसी को, किसी में दो या तीन को दिया जाता है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर जो ई पंचायत पुरस्कार है वो सिर्फ एक स्टेट को दिया जाता है, स्टेट्स को दिया जाता है और यूटी यूनियन टेरिटरीज को दिया जाता है। ओके, स्टेट्स को क्यों दिया जाता है? देखिए उस स्टेट को दिया जाता है ई पंचायत पुरस्कार जिसने अपने राज्य में ग्राम पंचायतों को डिजिटलाइज करने का अच्छा अच्छे कदम उठाए या जो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम उनको अच्छे से लागू किया, उनको ही पंचायत पुरस्कार दिया जाता है। ओके, नेक्स्ट वीडियो हमारा पंद्रह, अकॉर्डिंग टू, देखिए आपसे माफ़ी चाहूँगा अगर ये जो मैंने नंबर से डाले ना क्वेश्चन के, इनमें कुछ प्रॉब्लम आई हो तो, बाकी मैं करूँगा अगले वीडियो से कि इनको करेक्ट करूँ, माफ़ी चाहूँगा अगर इनमें कुछ प्रॉब्लम आई तो, साइड से ऊपर नीचे हो गई इस कारण से प्रॉब्लम आई। ओके, पंद्रह क्वेश्चन हमारा, according to Stockholm International Peace Research Institute SIPRI report which country is the world third military spender, यानी कि सबसे थर्ड नंबर पर कौन सी कंट्री आती है जो मिलिट्री पर सबसे ज़्यादा स्पेंड करती है। ओके, देखिए करंट अफेयर्स एग्रीकल्चर का तो नहीं है, लेकिन ऐसे क्वेश्चंस कभी-कभी हमारे स्टैटिक क्वेश्चंस आ जाते हैं NABARD में, स्टैटिक तो नहीं करंट अफेयर है, तो ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं कभी-कभी। तो यह है इंडिया, इंडिया की थर्ड रैंक आती है मिलिट्री स्पेंडर्स में, मतलब सबसे ज़्यादा मिलिट्री पर खर्च करने में, आर्मी पर। फर्स्ट कौन है? यूएसए, सेकंड है चाइना। ओके, ठीक है ना। सोलह क्वेश्चन हमारा, participatory guarantee scheme is a subsidiary part of his government programme to promote organic farming. Okay, देखिए पार्टिसिपेटरी गारंटी स्कीम है परंपरागत कृषि विकास योजना की एक सब स्कीम। ओके, जिसे लार्ज एरिया सर्टिफिकेशन स्कीम थी ना, सब पार्ट परंपरागत कृषि विकास योजना का, वैसे पार्टिसिपेटरी गारंटी सिस्टम स्कीम है, ठीक है ना। स्कीम नहीं है, एक प्रोग्राम है, थोड़ा सा प्रोग्राम है। देखिए लार्ज एरिया सर्टिफिकेशन और पार्टिसिपेटरी गारंटी स्कीम पीजीएस में डिफरेंस क्या है, जो लार्ज एरिया सर्टिफिकेशन जो सर्टिफिकेशन दिया जाता है वो दिया जाता है क्लस्टर ग्रुप या पीपल, ग्रुप ऑफ पीपल्स को या विलेज को दिया जाता है। जबकि जो पार्टिसिपेटरी गारंटी सिस्टम जो पीजीएस सर्टिफिकेशन है वो किसी किसान को दिया जाता है, ऐसा नहीं किसी ग्रुप ऑफ पीपल को दिया जाता है, ये किसी किसान को दिया जाता है। सबसे बड़ा फर्क तो यही है। तो किसका सब पार्ट है? परंपरागत कृषि विकास योजना का, ठीक है ना। इसके बारे में और जान लेते हैं। PGS is a process of certifying organic products which ensures that their production takes place in accordance with laid down quality The certificate issued in the form of document logo state and under PGI certificate is open to every individual farmer and the farmer is free to market his own produce. देखिए इंडिविजुअल फार्मर को दिया जाता है। ओके, समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, the leaders summit on climate 2021 hosted by which country, यानी रिसेंटली जो अभी leaders summit on climate change हुई है, क्लाइमेट, वो क-, किस, अ, कंट्री के द्वारा होस्ट की गई थी? तो US, United States of America के द्वारा होस्ट की गई थी। आपको एक बात और ध्यान रखना है, यूएस ने भी हाल ही में इंटरनेशनल क्लाइमेट फाइनेंस भी प्लान स्टा-, अ, अ, मतलब लॉन्च किया है, मतलब स्टार्ट करने वाला है। तो अगर आपसे पूछ ले किस कंट्री ने international climate finance plan start करने का अनाउंस किया है, तो है यूएस। ओके, 18 क्वेश्चन हमारा, Which state has launched Hariyar policy for providing employment, educational, financial benefit to abandoned and surrendered children? तो इसका आंसर है हरियाणा। हरियाणा ने अभी एक स्कीम लॉन्च की हरियर, जो कि, अ, अबंडन अबंडन चिल्ड्रंस और सरेंडर्ड जो बा-, मतलब अनाथ बच्चे होते हैं उनके पढ़ाई वढ़ाई के लिए, प्रोनाउंसिएशन में कोई मिस्टेक हो तो माफ़ करना, हरियाणा ने स्टार्ट, स्टार्ट की स्कीम। ये पॉलिसी किसके लिए लागू होती है? पॉलिसी उन्हीं बच्चों के लिए लागू होती है जो ए-, 18 ईयर्स ऑफ एज कंप्लीट कर चुके हैं, ओके, ना कि जो 18 ईयर से नीचे हैं, उनके लिए बहुत सारी अलग-अलग स्कीम्स है, लेकिन ये 18 ईयर से जो अब स्ट-, लड़के बच्चे या बच्ची होते हैं उनके लिए ये स्कीम, ताकि उनकी पढ़ाई वढ़ाई पर ध्यान दिया जा सके, ठीक है ना। उन्नीसवां क्वेश्चन है हमारा, Which international body is responsible to monitor all matters regarding the food standard program? आपने अभी सुना होगा कोडेक्स अलिमेंटेरियस कमीशन बहुत थोड़े से न्यूज़ में चला था क्योंकि कुछ स्पाइसेस पर रिलेटेड इसकी कुछ सबमिट अमिट हुई थी। तो देखिए which international body is responsible to monitor all matters regarding food standard programme, तो इसका, इसका आंसर है कोडेक्स अलिमेंटेरियस, अलिमेंटेरियस कमीशन रिस्पॉन्सिबल होता है फूड स्टैंडर्ड प्रोग्राम को मॉनिटर करने के लिए इंटरनेशनली। ओके, अब आपको ध्यान क्या रखना, आपको ध्यान रखना है ये बातें, जो कोडेक्स अलिमेंटेरियस कमीशन है इसे इसे इस्टेब्लिश किसके द्वारा किया गया, इसके इस्टेब्लिश किया गया एफओ और डब्ल्यू एच ओ के द्वारा इसे, अ, स्थापना की गई। यानी कोडेक्स अलिमेंटेरियस कमीशन किसका पार्ट है, ये एफओ और डब्ल्यू एच ओ का पार्ट, इन दोनों ने मिलकर इसका स्थापना की है। ओके, बीसवां क्वेश्चन हमारा, वर्ल्ड अर्थ डे कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड अर्थ डे मनाया जाता है 22 अप्रैल को, ध्यान रखना आपको, 22 अप्रैल को वर्ल्ड, वर्ल्ड अर्थ डे मनाया जाता है। 22 मार्च को क्या मनाया जाता है? 22 मार्च को मनाया जाता है वाटर डे। ओके, 22 मार्च को मनाया जाता है वाटर डे, ध्यान रखना आपको। 22 अप्रैल को वर्ल्ड अर्थ डे और, और 22 मार्च को world water day. Okay, India has been placed at which place position among one eighty, one eighty countries in the latest world freedom index report? तो इसका 142 रैंक भारत की वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 में। ओके, बात क्या ध्यान रख-, ध्यान रखना, आपको ध्यान रखना है कि जो रिपोर्ट है वो किसके द्वारा पब्लिश की गई जाती है? The Paris based Reporters Without Borders publishes annually World Press Freedom Index report. Okay, Reporters Without Borders जो एक, अ, थिंक टैंक है वो पब्लिश करता है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, ठीक है ना। बाईसों क्वेश्चन हमारा, What are the eligibilities a startup should fulfill to get financial assistance under Startup India Seed Fund scheme? आपको पता होगा कि स्टार्टअप इंडिया जो एक इंस्टीट्यूट प्रोग्राम लॉन्च किया था 2016 में किया था, 2016 में, आपको बात ध्यान रखना है। तो अभी इसी के अंतर्गत हाल ही में जो हमारी मिनिस्ट्री है, यूनियन मिनिस्ट्री, उसने startup India seed fund scheme launch की। क्या नाम है? Startup India seed fund scheme. Okay, startup India seed fund scheme scheme launch की है। तो इस स्कीम के लिए कुछ एलिजिबिलिटीज रखी गई है, यानी कि जो स्टार्टअप इन एलिजिबिलिटीज को फुलफिल करेगा वही इसके अंतर्गत फाइनेंशियल असिस्टेंस लोन या जो भी लेना वो ले पाएगा। तो स्टार्टअप के एलिजिबिलिटीज क्या होनी चाहिए? Startup required to be recognised by DPIIT. DPIIT का फुल फॉर्म है department for of promotion industry and international trade. Okay, इसके द्वारा स्टार्टअप को रिकॉग्नाइज किया जाना चाहिए, क्या होना चाहिए तभी उसको असिस्टेंस मिलेगा। स्टार्टअप का जो स्टेप्स है वो दो साल से पहले का नहीं होना चाहिए, यानी कि startup not incorporated more than two years ago. और एक और है startup startup not received more than R S ten lakh for monetary support under any other government scheme. Any other government scheme में एक और बात ध्यान रखना कि एनी अदर गवर्नमेंट स्कीम मतलब ना तो सेंट्रल गवर्नमेंट की ना स्टेट गवर्नमेंट की। Okay, startup not received more than R S ten lakh of monetary support under any other government scheme. Okay, ये तीनों एलिजिबिलिटी कोई स्टार्टअप फुलफिल करेगा तभी उसका अंतर्गत इसके अंतर्गत उसे लोन या फाइनेंशियल असिस्टेंस मिल पाएगी, ठीक है ना। कितना फंड रखा गया है इसके लिए? इसके लिए गया nine hundred forty five crore का फंड रखा गया है, ठीक है ना। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, बाकी कमेंट बॉक्स में जो भी आप क्वेरी से वो दे दीजिएगा। बाकी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, पीडीएफ परचेस कर सकते हैं, जो भी आप देख लीजिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।